नमस्कार, आज हम बात करेंगे पंजाब की सियासत की। Congress के प्रदेश अध्यक्ष Navjot Singh Sidhu और मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने आज भगवान केदारनाथ के दर्शन किए हैं। उनकी दोनों की एकजुटता दिखाती हुई तस्वीरें भी सामने आई है, जिन्हें देखकर विरोधियों ने ही नहीं नहीं बल्कि अपनों ने भी तंज कसना शुरू कर दिया है। लुधियाना से Congress के सांसद रवनीत सिंह बिट्टू ने फोटो ट्वीट कर पूछा कि जब उत्तराखंड में एकजुट हैं तो ये पंजाब में क्यों नहीं। पंजाब में इस वक्त Navjot Singh Sidhu अपनी ही सरकार के खिलाफ मोर्चा खोले हुए हैं। आपको ये बता दें कि एक दिन पहले जब मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी लोगों को सस्ती बिजली मुहैया करवाने की घोषणाएं कर रहे थे और ये कह रहे थे कि पंजाब का खजाना खाली नहीं है, तो इसी बीच Navjot Singh Sidhu का ट्विटर पर एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें उन्होंने यह कहा था, ये व्यक्ति झूठ बोल रहा है, पंजाब के खजाने में पैसे नहीं है। Navjot Singh Sidhu ने यह भी कहा था कि आखिर दो महीने में ही लॉलीपॉप क्यों दिए जाते हैं, दिवाली गिफ्ट आखिर के तब दिए जा रहे हैं जब चुनाव होने में मात्र कुछ महीनों का समय बचा है और सरकार के पास केवल दो महीने में है। गली नुक्कड़ों में बताओ दिवाली गिफ्ट नहीं चाहिए, उनसे ये पूछो कि पंजाब को दलदल से कौन निकालेगा। ये सवाल Sidhu ने कहा था लोगों से, अपने नेताओं से करने के लिए। Navjot Singh Sidhu लगातार ये कहते रहे हैं कि पंजाब को बचाना है तो उन्हें एक बार पंजाब की कमान उनके हाथ में देनी होगी। पंजाब का मुख्यमंत्री वे बनना चाहते हैं, ऐसे वो उनकी भावनाएं पहले भी सामने आ चुकी हैं। हम ये नहीं कहते हैं कि Navjot Singh Sidhu कुछ गलत कर रहे हैं। माफिया राज हटना चाहिए, बेरोजगारी दूर होनी चाहिए और लोगों को रोजगार मिलना चाहिए। साथ के साथ जो युवा पंजाब से विदेशों का रुख कर रहे हैं उन पर भी लगाम लगनी चाहिए। लेकिन लोगों को भी समझना होगा कि आपके साथ जो वायदे किए जा रहे हैं कि आप कर्ज ले रहे हैं, जैसे किसानों को के साथ ये वायदा किया गया था 2017 में सत्ता में आने से पहले मुख्यमंत्री जब कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कि कर्ज किसानों को कर्ज नहीं चुकाना होगा, सारा किसानों का कर्ज सरकार माफ कर देगी। और क्या ये किसानों के तमाम कर्ज माफ हुए? लोग भ्रम में ना रहें कि वह जो नेता जो कहते हैं वह सब कुछ सही होता है। ये वैसे ही चुनावी जुमले आपको दिखाते हैं जैसे कि कभी आपको इस समय मौजूदा केंद्र में जो सरकार है उनके नेताओं की ओर से पंद्रह पंद्रह लाख रुपए हर एक व्यक्ति के खाते में आने की बात कही गई थी। यह भी आपको सपना दिखाया गया था कि पेट्रोल आपको चालीस रुपए लीटर चाहिए या सत्तर से अस्सी रुपए लीटर चाहिए, और सबको यह पता है कि पेट्रोल ने आम आदमी की कमर तोड़ दी है। कई स्थानों पर एक सौ दस रुपए प्रति लीटर से ऊपर पेट्रोल बिक रहा है। पंजाब में भी ये कई स्थानों पर एक सौ बारह से एक सौ तेरह रुपए लीटर बिक रहा है। एलपीजी जिस पर कभी सब्सिडी होती थी उसके दाम आसमान छूने लगे हैं। महंगाई चरम पर है। सरसों के तेल के जो दाम लगातार बढ़ रहे हैं। क्या ये नेता तब चुनाव जीतने के बाद जनता को नजर आएंगे, जिस तरह की अब ये लगातार जनता के बीच में रहकर खुद को जनता का हमदर्द बता रहे हैं। ये सब कुछ जनता को तय करना है। कभी बिजली कुछ परिवारों को फ्री देने की बात होती है, कईयों को प्रलोभन दिए जा रहे हैं, लेकिन कुल मिलाकर ये सब कुछ क्या फ्री में हो सकता है, आपको खुद सोचना होगा। कुछ भी फ्री नहीं आता है यहां पर, दूसरे सरकार टैक्स आपके ऊपर थोप देगी, जिसके कारण आपका जीना मुहाल हो जाएगा। नेताओं को पता है कि यही समय है जनता को बेवकूफ बनाने का, उन्हें ज्यादा से ज्यादा प्रलोभन दिए जाएं। हम आपको यह भी बता दें कि Congress के बड़े दिग्गज नेता कपिल सिब्बल की ओर से भी एक बार मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी को यह नसीहत दी जा चुकी है कि मुनाफाखोरी को बढ़ावा देना बंद करें। सही बात तो यह है कि चुनावी चाल है जिसमें फंसकर 2022 के लिए मतदाताओं को नेताओं की ओर से अपने लिए सुरक्षित किया जा रहा है। उन्होंने कपिल सिब्बल ने यह सलाह दी थी कि मुख्यमंत्री लोगों को इस योग्य बनाएं कि वह अपने बिजली, पानी आदि के खर्च स्वयं उठा सकें। वैसे भी सरकारों को आदत है कि पहले अवैध कॉलोनियां बनवा देती है, बसने देती है, जब चुनाव निकट आता है तो इन कॉलोनियों को ही रेगुलर कर दिया जाता है। सीधे-सीधे सरकार लोगों को पहले गलत काम करने के लिए प्रेरित करती है और फिर वोटों के लिए उस गलत काम को सही ठहरा देती है। यह नसीहत पहले ही कपिल सिब्बल की ओर से मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी को दी जा चुकी है। उन्होंने यह भी कहा था कि अगर ये दोनों नेता Navjot Singh Sidhu और चरणजीत सिंह चन्नी कुछ करना चाहते हैं तो पहले उन पचास हजार कर्मचारियों को राहत दी जाए जो ठेके पर काम करते हैं और चुनाव से पहले Congress पार्टी ने उन्हें नियमित करने का भरोसा दिया था। पांच साल पहले बादल सरकार के बीत गए और अब पांच साल Congress के बीतने को हैं, लेकिन ये कर्मचारी सड़कों पर धक्के खा रहे हैं। सबसे पहले Congress ने चरणजीत सिंह चन्नी को मुख्यमंत्री बनाकर एक ये संदेश देने की कोशिश की अनु, की अनुसूचित जातियों के सबसे बड़े हितैषी हैं, क्योंकि सभी पार्टियों की नजर इस बार अनुसूचित जाति के वोट बैंक पर है और सभी जानते हैं ये वोट बैंक खासा बड़ा है। कोई बिजली फ्री की बात कर रहा है, खजाना खाली है या नहीं, इस पर वित्त मंत्री मनप्रीत सिंह बादल का कोई बयान नहीं आया है। हालांकि चरणजीत सिंह चन्नी ये कहते दिख रहे हैं कि पंजाब सरकार का खजाना भरा हुआ है, कभी सरकारों के खजाने खाली नहीं होते, लेकिन एक दिन पहले जिस, जिस तरह से Navjot Singh Sidhu ने उन पर सवाल उठाए थे, उससे उन्हें भी कटघरे में खड़ा कर दिया, क्योंकि ये सब जानते हैं कि साढ़े चार साल तक जनता से यही कहा जाता रहा कि खजाना खाली है। Navjot Singh Sidhu यह भी कह चुके हैं कि रोड मैप क्या है पंजाब को आगे ले जाने का, क्योंकि पंजाब पर करीब करीब तीन लाख करोड़ रुपए का कर्जा हो गया है। यदि इस बार पंजाब को नहीं उभारा गया तो पंजाब दलदल में धंसता चला जाएगा। बेरोजगारी सरकारों को दूर करनी होगी, नशा खत्म करना होगा। चंद बसों को बंद करके हम ये दावा नहीं कर सकते हैं कि ट्रांसपोर्ट माफिया की कमर तोड़ दी गई, ये असंभव है, क्योंकि ट्रांसपोर्ट माफिया के हाथ बहुत लंबे हैं और बरसों से वह राज कर रहे हैं। सालों से जो ट्रांसपोर्ट माफिया चल रहा है, क्या चंद दिनों में उसे तोड़ा जा सकता है? यह संभव नहीं है। माइनिंग रुक तो सकती है लेकिन थोड़े समय के लिए, लेकिन इस पर लगाम लगाना लगभग नामुमकिन है, क्योंकि जिस तरह से पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह लगातार ये कहते रहे कि माइनिंग पर रोक लगाई जाएगी, कई तरह की उन्होंने कमेटियां भी गठित की, लेकिन माइनिंग ज्यों की त्यों रही, इस पर कुछ नहीं हुआ। नशा, जो जहरीली शराब जो बनती रही पहले भी, वो उस पर कुछ नहीं हुआ। शराब उतनी कहां से आती है, कैसे बिकती है, सब जानते हैं। और ये पैसा Navjot Singh Sidhu कई बार ये कह चुके हैं, जो पैसा सरकार की जेब में आना चाहिए, यानी सरकार के खजाने में आना चाहिए, वह पैसा कुछ नेताओं की जेबों में जा रहा है। वैसे तो लोग खुश हो रहे हैं कि उनके बिजली के बिल माफ हो रहे हैं, जो वायदे कर रहे हैं नेता अपनी जनता के साथ, इसकी क्या गारंटी है कि ये वायदे पूरे होंगे। Navjot Singh Sidhu तीन रुपए बिजली यूनिट देने की बात कर रहे थे, पांच साल तक क्या जनता को लूटा गया? क्योंकि अब एक दिन पहले ही मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी ने यह घोषणा की है कि लोगों को बिजली जो है सस्ती दी जाएगी। सवाल यह है कि यदि 2021 नवंबर में बिजली समझौते रद्द हो सकते हैं तो फिर ये 2017 के बाद अभी तक सरकार ने इस पर कोई कदम क्यों नहीं उठाया? क्या सरकार सो रही थी? चुनाव में तीन से चार महीने का समय ही बचा है और दो महीने बाद कोड ऑफ कंडक्ट लग जाएगा, ऐसी चर्चा है। उसके बाद सरकार इसी तरह एक्टिव रहेगी या नहीं, ये तो आने वाला समय बताएगा, क्योंकि अगली बार सरकार किसकी बनती है ये तो समय ही बताएगा। हालांकि तमाम पार्टियां ये दावे कर रही हैं कि सरकार उनकी ही बनेगी। वहीं सुनील जाखड़, जो कि Congress के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं, उनकी ओर से भी एक ट्वीट किया गया है। माना जा रहा है कि यह ट्वीट Navjot Singh Sidhu और चरणजीत सिंह चन्नी की केदारनाथ यात्रा को लेकर किया गया है। जाखड़ ने इशारों में दोनों को तीर्थ यात्री बता दिया। जाखड़ ने कहा कि इनमें हर एक अलग भगवान को खुश करने की कोशिश कर रहा है। जाखड़ ने इसके साथ ही हम मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी और नवजोत सिंह Sidhu की हरीश रावत के साथ मुलाकात की एक फोटो भी शेयर की और अंत में उन्होंने पंजाबी गीत लिखा कि मैं तां पीर मनावन चलियां। इस पोस्ट करते ही हुए उन्होंने पूछा और सवाल किया कि कौन सा पीर, साफ तौर पर वहां Sidhu को मनाया जा रहा है या मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी को। इसको लेकर भी सुनील जाखड़ की ओर से सवाल खड़े किए गए हैं। वहीं अकाली दल के प्रवक्ता डॉक्टर Daljit Singh Cheema ने भी मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चरणजीत सिंह चन्नी और नवजोत सिंह Sidhu के केदारनाथ दर्शनों पर तंज कसा है। उन्होंने कहा कि केदारनाथ भगवान इन्हें सद्बुद्धि बख्शे ताकि वो पंजाब का सत्यानाश ना करें। उन्होंने यह भी लिखा कि पंजाब में चुनाव आचार संहिता लगने वाली है, इसलिए ध्यान भटकाने के लिए यह सब किया जा रहा है। उन्होंने पूछा कि Sidhu ढाई साल मंत्री रहे, चरणजीत सिंह चन्नी भी पहले मंत्री रहे और अब मुख्यमंत्री हैं, तो फिर पहले काम क्यों नहीं किए गए? पंजाब को मूर्ख बनाने की इनकी कोशिश कामयाब नहीं होगी, क्योंकि जनता सब जानती है।
ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਪ੍ਰੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੈ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਪੀਪੀਏ ਰੱਦ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਕੀ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਕਰੋ ਜਦੋਂ ਪ੍ਰੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਪਬਲਿਕ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਤੁਹਾਡਾ ਜਾਰੀ ਕਰਦਾ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਲਿਖਿਆ ਕਿ GVK has defaulted for not clearing dues accrued to it timely against the loans taken by it from various lenders. Consequently, it had become a stressed asset. ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਨਾਨ ਪਰਫਾਰਮਿੰਗ ਐਸੈਟ ਬਣ ਗਈ ਹੈ, ਡੁੱਬ ਗਈ ਹੈ ਫਰਮ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਤੇ ਕਰਜ਼ਾ ਇੰਨਾ ਵੱਧ ਗਿਆ। ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੈਸੇ ਬਿਜਲੀ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਨਾਨ ਪਰਫਾਰਮਿੰਗ ਐਸੈਟ ਬਣ ਗਈ ਹੈ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬੈਂਕਾਂ ਨੇ ਕਰਜ਼ੇ ਲੈਣੇ ਸੀ ਉਹ ਚਲੇ ਗਏ ਆ ਟ੍ਰਿਬਿਊਨਲ ਦੇ ਕੋਲ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਦਿਵਾਲੀਆ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕਰਕੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਪੈਸੇ ਦਿਓ। ਤੇ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਤੁਸੀਂ ਕਾਹਦਾ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਲੈ ਰਹੇ ਹੋ? ਇਹ ਤਾਂ ਮਰੀ ਪਈ ਆ। ਮਰੇ ਪਏ ਸ਼ਿਕਾਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀਰੋ ਬਣ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਸਮਝੌਤਾ ਰੱਦ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹਾਂ। ਉਹ ਤਾਂ ਰਹੀ ਨਹੀਂ ਕਹੇ ਮੁਝੇ। ਤੁਹਾਡਾ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਪ੍ਰੈਸ ਰਿਲੀਜ਼ ਕਹੀ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਉਹ ਸਟ੍ਰੈਸਡ ਐਸੈਟ ਹੈ, ਨਾਨ ਪਰਫਾਰਮਿੰਗ ਯੂਨਿਟ ਹੈ, ਉਹ ਬੈਂਕਾਂ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮੋੜ ਸਕੀ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਾਹਦਾ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਲੈ ਰਹੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ? ਜਿਹੜੇ ਚੱਲਦੇ ਪਏ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ, ਟਰਮੀਨੇਟ ਕਰੋ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਦਿਨ ਕਿੰਨੇ ਆ, ਪੌਣੇ ਪੰਜ ਸਾਲ ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕੱਢ ਦਿੱਤੇ? ਤੇ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਵੀ ਆਹ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਬਿਜਲੀ ਦੇਣੀ ਕਿੱਥੋਂ ਹੈ? ਇਹ ਦੋ ਮਹੀਨੇ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਨਵਾਂ ਤੁਸੀਂ ਲਾ ਦੇਣਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ, ਉਹਦੇ ਬਿਜਲੀ ਦੇਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਣੀ, ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਦੱਸੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਕੋਈ ਪਲਾਨ ਤਾਂ ਦੱਸੋ। ਪਲਾਨ ਸਿਰਫ ਇੰਨੀ ਹੈ ਵੀ ਇੱਕ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਬਿੱਲ ਜੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਅੱਜ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਵੀ ਬਿੱਲ ਦੀ ਡੇਟ ਨਿਕਲ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਜੇ ਨੋਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਫੇਰ ਅਸੀਂ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਣੇ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਫਰਾਡ ਹੈ, ਇਹ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਹਿਲੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਉਹ ਵੀ Congress ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕਰ ਲਏ, ਪਰ ਚੰਨੀ ਸਾਹਿਬ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਡਾ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਜਾਊਗਾ ਇਹਨਾਂ ਫਰਾਡ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਲੰਕਿਤ ਨਾ ਕਰੋ। ਬੜੇ ਫਰਾਡ Congress ਦੀ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਨਤਾ ਨੇ ਕੀਤੇ, ਹੁਣ ਹੋਰ ਇੱਥੇ ਤਰਸ ਕਰੋ।
महाराष्ट्र सरकार में मंत्री नवाब मलिक ने मंगलवार को फिर ड्रग मामले में एनसीबी प्रमुख समीर wankhede और राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस पर हमला बोला। उन्होंने आरोप लगाया कि समीर wankhede देवेंद्र फडणवीस के करीबी हैं और ड्रग के फर्जी मामलों को बनाकर करोड़ों रुपए की उगाही करते हैं। समीर wankhede ने इसके बाद अपने ऊपर लगाए गए तमाम आरोपों का खंडन भी किया और कहा कि ड्रग माफिया उन्हें और उनके परिवार को फंसाने की कोशिश कर रहा है। नवाब मलिक ने कहा कि जब wankhede विभाग में आया तो उसके पास अपनी एक प्राइवेट आर्मी खड़ी कर ली, उसमें किरण गोसावी, मनीष भानुशाली, फ्लेक्चर पटेल, आदिल उस्मानी, सैम डिसूजा और इलू पठान शामिल थे। प्राइवेट आर्मी इस शहर में धड़ल्ले से ड्रग का कारोबार भी करती है। छोटे-छोटे मामले उजागर होते हैं, लोगों को फंसाया जाता है और बड़े मामले चलते रहते हैं। wankhede के जरिए हजारों करोड़ रुपए की उगाही हुई है। आर्यन खान के मामले में जो साहिल का बयान है कि 18 करोड़ रुपए की डील में 8 करोड़ wankhede के लिए मांगा गया था, सैम डिसूजा सामने आ गया और वो कह रहा है कि इस तरह की डील थी, हालांकि उसे सिखाकर भेजा गया है और उसने कहा कि एनसीबी के लोग उसमें शामिल नहीं थे।
कहा गया कि नवाब मलिक के अंडरवर्ल्ड कनेक्शन है। बासठ साल का जीवन इसी मुंबई शहर में बीता। किसी माई के लाल में हिम्मत नहीं कि नवाब मलिक किसी अंडरवर्ल्ड से जुड़ा हुआ है, ये कभी उंगली भी उठाकर मेरे तरफ दिखा सके। ये कहना कि जिनके अपने घर शीशे के हों औरों पे पत्थर नहीं मारते। मेरे पास कोई शीशे का घर नहीं, ना मेरे पास कोई शीश महल है। लेकिन देवेंद्र जी से सीधा मेरा सवाल है, क्या आप पाँच साल तक राज्य के मुखिया थे? गृह विभाग आपके पास था और शायद पूरा महाराष्ट्र जानता है, सबसे मुखर कोई देवेंद्र जी के कामकाज पे या पिछली सरकार पे सवाल उठाता था, उसका नाम नवाब मलिक है।
नवाब मलिक की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद समीर wankhede ने भी सफाई दी और अपने ऊपर लगे तमाम आरोपों को गलत बताया और कहा कि हमें जाल में फंसाने की कोशिश करने वाले लोगों ने हमारे खिलाफ मुंबई पुलिस में फर्जी शिकायत की थी, जिसका कुछ भी नतीजा नहीं निकला। उसके बाद ड्रग पेडलर ने मेरे परिवार को फंसाने की कोशिश की। ऐसी कोशिशें चल रही हैं कि इनके पीछे ड्रग माफिया है। समीर wankhede की पत्नी क्रांति wankhede ने भी उनकी संपत्ति को लेकर बचाव करते हुए ट्वीट किया और कहा कि समीर की पूरी संपत्ति उनकी मां की बनाई हुई है जब वो जिंदा थी और 50 और 100 करोड़ की है। समीर के पास 15 साल की उम्र से है। नियम के मुताबिक सभी दस्तावेज हर साल सरकार को सौंपे जाते हैं, वो बेनामी नहीं है। सावन के अंधे को हरियाली दिखती है। महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की गिरफ्तारी के बाद राज्य से एक और बड़ी खबर आ रही है। महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम अजीत पवार के बारे में इनकम टैक्स विभाग की ओर से अजीत पवार के परिवार से कथित तौर पर जुड़ी 5 संपत्तियों को सीज कर दिया गया है। इनकी कीमत 1000 करोड़ रुपए बताई जा रही है। आपको यह बता दें कि अजीत पवार काफी समय से IT के रडार पर थे।
और आज जाकर उन पर कार्रवाई हुई है। इसी बीच महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की ओर से एक वीडियो भी अपने ट्विटर पर शेयर किया गया है।
नमस्कार, मैं अनिल देशमुख बोल रहा हूँ। बीच में केंद्रीय एजेंसी ईडी के मुझे जो समन्स आए थे उसके बारे में कुछ न्यूज़पेपर में या प्रसार माध्यम में गलत न्यूज़ आई थी कि मैं ईडी को कोऑपरेट नहीं कर रहा, सहकार्य नहीं कर रहा। ईडी का जब भी समन्स आया, मैंने उनको लिखित रूप से बताया कि हमारी जो केस है हाईकोर्ट में हमने दायर की है, उसकी सुनवाई चालू है। सुप्रीम कोर्ट में भी हमने हमारी केस दायर की है। हाईकोर्ट का केस का नतीजा आने के बाद में मैं खुद ईडी के ऑफिस में आऊँगा, इस प्रकार का मैंने उनको हर एक समन्स के बाद में खत लिखा। उसके बाद भी उनके समन्स आते रहे। ईडी के अधिकारियों ने जब हमारे घर में छापे मारे तब मैंने, मेरे परिवार ने, हमारे सभी सहकारियों ने उनको पूरा कोऑपरेट किया। पूरा दिन मैं उस दिन घर में रह के ईडी के ऑफिसर को कोऑपरेट किया, उनको स्टेटमेंट दिया, उनको जो भी पेपर चाहिए तो पेपर दिया। सीबीआई का मुझे दो बार जब समन्स आया तो सीबीआई के दफ्तर में भी मैं, मैं दो बार जाके आया। आज भी मेरी केस सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है। आज भी मेरी केस सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है, फिर भी उसको थोड़ा वक्त लगने वाला है उसका नतीजा आने के लिए। ये सोच के मैं आज खुद होके ईडी ऑफिस में यहाँ पे आया हूँ। मेरे ऊपर जो मुंबई के एक्स पुलिस कमिश्नर थे परमवीर सिंह, उन्होंने जो आरोप किए पैसों के बारे में, आज मुंबई के एक्स पुलिस कमिश्नर परमवीर सिंह जिनने अनिल देशमुख के ऊपर आरोप किए, वो परमवीर सिंह आज कहाँ हैं? जो न्यूज़पेपर के जरिए या टीवी के जरिए जो बातें सामने आ रही है, उस बातों से ये मालूम पड़ रहा है कि गए चार महीने से परमवीर सिंह भारत छोड़ के भाग गया। जो पुलिस कमिश्नर परम, परमवीर सिंह ने मेरे ऊपर आरोप किए, वही आज यहाँ पे नहीं, वही भारत छोड़ के भाग गया। परमवीर सिंह का हमने मुंबई पुलिस कमिश्नर के वहाँ से तबादला करने के बाद उसने मेरे ऊपर आरोप किए। जब पुलिस कमिश्नर पद पे थे उस टाइम आरोप नहीं किए, लेकिन उनकी जब हमने ट्रांसफर किया मुंबई से, तब उन्होंने मेरे ऊपर आरोप किए। आज परमवीर सिंह के ऊपर पुलिस खाते के अनेक अधिकारियों ने केसेस डाली है, अन-, अनेक बिजनेसमैन ने उनके ऊपर केसेस दायर किए। उसकी सीआईडी और बाकी पुलिस मुंबई की उनकी इंक्वायरी कर रही है। परमवीर सिंह का बहुत ही नज़दीक का एपीआई सचिन वझे, इसने भी मेरे ऊपर परमवीर के कहने से मेरे ऊपर आरोप किए। आज सचिन वझे मनसुख हिरेन के मर्डर केस में आज एनआईए ने उनको अंदर डाला है, जेल में है, खून के आरोप में जेल में है। इसके पहले भी कई आरोप में वो जेल में रह चुके हैं। मैं जब गृहमंत्री था तब सचिन वझे को जो एपीआई थे उनको सरकारी नौकरी से निकालना चाहिए करके हमने प्रक्रिया चालू की, उसको सरकारी नौकरी से निकाले करके आज सचिन वझे ने परमवीर के कहने से मेरे ऊपर झूठे आरोप किए और ऐसे झूठे आरोप की इंक्वायरी परमवीर सिंह और सचिन वझे एपीआई के ने जो आरोप किए झूठे, उसकी इंक्वायरी आज सीबीआई और ईडी कर रही है। उसका मुझे दुख है। मैं गए 25-30 साल से सामाजिक क्षेत्र में और राजनीति में काम करता हूँ, मेरे ऊपर एक भी आरोप अभी तक नहीं था। नैतिकता के सीधे रास्ते से चलने वाला मैं आदमी हूँ, लेकिन इस प्रकार के लोगों ने, परमवीर जैसे लोगों ने, सचिन वझे जैसे लोगों ने आरोप किए, उसके ऊपर विश्वास करके आज मेरी इंक्वायरी हो रही है, उसका मुझे दुख है।
आज के लिए बस इतना ही। कल आपके समक्ष फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए नमस्कार।